Welcome friends, Saint Columbus College Hazaribagh Jharkhand की तरफ से bachelor of computer application BCA semester one की एडमिशन नोटिस जारी की गई है। क्या कुछ है नोटिस में, सभी कुछ डिटेल में देखेंगे, क्या डेट्स दिए गए हैं और क्या कुछ आगे कहा गया है। सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे इस चैनल को मुझसे जुड़े रहने के लिए, ताकि सभी अपडेट समय पर और आसानी से मिलती रहे। जैसा कि हमारे इस चैनल पर सभी यूनिवर्सिटी से जुड़े हर न्यूज़ जो है, इंफॉर्मेशन सभी कुछ प्रोवाइड की जाती है। आइए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या दिया गया है। सबसे पहले जो है application for admission in first semester session आपका है 22 से 25 का, ये ध्यान दीजिएगा। सेंट कोलंबस कॉलेज 22 से 25 के सेशन के लिए है। और ये जो कॉलेज है ये विनोबा भावे यूनिवर्सिटी हजारीबाग की तरफ से है, इनवाइट किया गया है। और आपको जो ये एडमिशन फॉर्म है ये कैसे भरना है, तो आपको चांसलर पोर्टल का यहाँ पे लिंक दिया गया है, इस लिंक से आपको फॉर्म फिल करना है। स्टार्टिंग डेट जो है आपका 27/9/2022 दी गई है। लास्ट डेट फॉर्म फिल करने का है ऑनलाइन 8/10/2022 6 बजे तक आप भर सकते हैं। एंट्रेंस एप्टीट्यूड टेस्ट EAT जिसको हम लोग बोलते हैं वो कब है आपका, तो वो आपका 11/10/2022 को 10 बजे है। कहाँ पर है आपका एंट्रेंस एप्टीट्यूड टेस्ट का वेन्यू कहाँ है, तो department of BCA Saint Columbus College. Publication of merit list जो है वो 12/10/2022 को पब्लिश की जाएगी और जैसे ही पब्लिश होगी आपको इस चैनल पर प्रोवाइड कर दी जाएगी वीडियो के माध्यम से। Date of start of offline admission in college, college में 13/10/2022 से एडमिशन स्टार्ट किया जाएगा। Last date of offline admission in college 15/10/2022। Eligibility क्या है, अगर कोई स्टूडेंट करना चाहता है तो उनके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, ट्वेल्थ पास होना चाहिए with mathematics, accounts, CS, IT। Application fee आपका है 500 रुपीज़, ओनली 500 रुपीज़ है एप्लीकेशन फ़ी। और एलिजिबिलिटी तो आपने देख ही ली है कि ट्वेल्थ पास होना चाहिए विथ मैथमेटिक्स के साथ में, या अकाउंट्स या CS, IT। Applicants are directed to fill the admission form very carefully, बहुत ध्यान से भरिएगा क्योंकि जो आपका इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन है वो आपका डिस्क्वालिफिकेशन के लिए काफ़ी होता है। एडमिशन के समय में अगर आपको मिलेगा कि आपने गलत इन्फॉर्मेशन दी है तो आपका कैंसिलेशन भी हो जाएगा admission without refund of application. Application का रिफंड भी नहीं होगा और एप्लीकेशन फ़ी, एडमिशन फ़ी आपको रिफंड भी नहीं किया जाएगा और आपका डायरेक्ट कैंसिल हो जाएगा। Further they are advise to keep visiting the, और आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट भी देखते रहे, कॉलेज वेबसाइट भी देखते रहे।
कोई भी इंस्ट्रक्शन या नोटिफिकेशन के लिए। वैसे तो आप हमारे इस चैनल को अगर सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो वैसे ही आपको किसी भी यूनिवर्सिटी साइट को देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सभी अपडेट प्रोवाइड की जाती है। Thank you so much, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक करें अगर वीडियो पसंद आई हो तो।